शनि अपनी अस्त अवस्था से निकलकर अपनी ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में उदय अवस्था में जाने वाले हैं। शनि की उदय अवस्था से सभी जातकों के जीवन पर अनेक प्रकार के प्रभाव देखने को मिलेंगे। कुछ जातकों के लिए यह प्रभाव सकारात्मक होंगे तो कुछ जातकों को नकारात्मक प्रभाव भी इस समय अवधि में प्राप्त होने वाले हैं। कुंभ राशि शनि ग्रह की स्वामित्व की दूसरी राशि होने के साथ साथ यह उनकी मूल त्रिकोण राशि भी है। अपनी इस कुंभ राशि में शनि आरामदायक स्थिति में होते हैं और जातकों को शुभ फल प्रदान करते हैं। जब कोई भी ग्रह अस्त अवस्था में होता है तो वह बल से हीन हो जाता है, यानी कि अपने सभी प्रभावों को और शक्तियों को समाप्त कर देता है। किसी भी ग्रह की अस्त अवस्था सूर्य ग्रह के निकट आने के कारण होती है, यानी कि सूर्य ग्रह के प्रकाश में वह ग्रह अस्त हो जाता है। सूर्य का प्रकाश ही इतना है। इस समय अवधि में जातकों को जिस भाव में शनि विराजमान है उससे संबंधित फलों में अत्यधिक परेशानी देखने को मिलती है। शनि का कुंभ राशि में उदय काल 6 march 2023 को रात में ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट पर होने जा रहा है। शनि ग्रह को मकर और कुंभ राशि का स्वामित्व प्राप्त है और शनि ग्रह सबसे धीमी गति से चलने वाले ग्रह हैं। इन्हें मंद ग्रह भी कहा गया है। यह किसी भी राशि में ढाई साल की अवधि तक अपना गोचर करते हैं। हालांकि शनि को एक क्रूर ग्रह माना गया है क्योंकि यह अव्यवहारिकता, वास्तविकता, तर्क, अनुशासन, कानून, धैर्य, देरी, कड़ी मेहनत, श्रम और दृढ़ संकल्प के प्रतीक माने गए हैं। इसके साथ ही शनि को कर्म का कारक ग्रह माना गया है। लेकिन यह सब चीजें लोगों को पसंद नहीं होती क्योंकि यह व्यक्ति को सपनों की दुनिया से बाहर लेकर आती है और यही वास्तविकता के दर्शन कराना शनिदेव का कार्य है। इसलिए इनके प्रभावों को स्वीकार करना किसी भी जातक के लिए थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसीलिए शनि ग्रह से सब लोग डरते हैं। तो शनि की यह उदय अवस्था हमारी बारह राशियों पर किस प्रकार के प्रभाव डालने वाली है, किन राशियों को बेहद शुभ परिणाम प्राप्त होंगे और किन राशियों के लिए थोड़ी परेशानियां बढ़ सकती हैं और इन्हें इस समय अवधि के दौरान क्या कार्य करने चाहिए, इन सब विषयों पर हम आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो नए व्यूअर्स चैनल पे हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं शनि के इस उदय अवस्था का Mesh Rashi पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है।
Mesh Rashi के लिए शनि दसवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में आय, लाभ और इच्छा शक्ति के एकादश भाव पर शनि गोचर करेंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके लग्न भाव पर, आपके पंचम भाव पर और आपके अष्टम भाव पर रहने वाली है। Mesh Rashi के जिन जातकों को अभी तक अपने पेशेवर जीवन में या अपने शत्रुओं से कुछ परेशानियां महसूस हो रही थी, उनसे इस समय अवधि में आपको छुटकारा मिलने वाला है। आपकी आर्थिक स्थिति भी शनि की यह उदय अवस्था मजबूत करने वाली है। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। साथ ही कार्य क्षेत्र में प्रमोशन व वेतन वृद्धि के भी योग बनने वाले हैं। जो लोग फ्रेशर हैं और नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उन्हें भी इस समय अवधि के दौरान नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। विद्यार्थी जातकों के लिए भी शनि की यह उदय अवस्था शुभ परिणाम लेकर आएगी। हालांकि शनि की उदय अवस्था आपको थोड़ा आलसी बना सकती है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। बात करते हैं Vrashabh Rashi की। Vrashabh Rashi के लिए शनि नौवें और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में कर्म के दसम भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके बारहवें भाव पर, आपके चतुर्थ भाव पर और आपके सप्तम भाव पर रहने वाली है। कार्य क्षेत्र में यह गोचर आपको अधिक परिश्रमी बनाएगा, जिसके कारण आपको इस समय अवधि के दौरान शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। यह गोचर आपके लिए भाग्य का साथ लेकर आने वाला है। आपके सुख साधनों की चीजों में वृद्धि देखने को मिलेगी। हालांकि इस गोचर की अवधि में आपके खर्चों में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। पेशेवर जीवन में जो समस्याएं अभी तक चली आ रही थी, उन समस्याओं का समाधान आपको मिलने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपके प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलेगी और आप अपनी एक अलग पहचान बनाने में सफल रहने वाले हैं। व्यापार में आपके लिए उन्नति के योग बनने जा रहे हैं। अगर आप अपने जॉब को बदलने की सोच रहे हैं या अपना स्थान परिवर्तन करने की सोच रहे थे, तो उसके लिए यह समय सबसे उत्तम समय रहने वाला है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए ओम प्रांग प्रींग प्रोंग सह शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप करें। बात करते हैं Mithun Rashi की। Mithun Rashi के लिए शनि आठवें और नौवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि के दौरान भाग्य और पिता के नवम भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके ग्यारहवें भाव पर, आपके तीसरे भाव पर और आपके छठे भाव पर रहने वाली है। अभी तक शनि की अस्त अवस्था के दौरान जिन कार्यों में आपको बाधा का सामना करना पड़ रहा था, वह कार्य आपके आप आसानी से सफल हो पाएंगे। आपको अपने भाग्य का बहुत अधिक साथ मिलने वाला है। वहीं आपके पराक्रम और संचार कौशल में यह गोचर वृद्धि लेकर आने वाला है। आपकी आर्थिक स्थिति भी शनि की यह उदय अवस्था मजबूत करने वाली है।
आप कार्य क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करते हुए अच्छे लाभ को अर्जित करने में सफल रहेंगे। वहीं आपके शत्रु भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। प्रतियोगिता परीक्षा के लिए यह समय बहुत उत्तम समय रहने वाला है। आपको बहुत सारी समस्याओं से इस समय अवधि में छुटकारा मिलने वाला है। अगर आपके अपने पिता के साथ अभी तक कोई मनमुटाव चल रहा था तो वह स्थितियां भी इस समय अवधि में समाप्त हो जाएंगी। आपको उनका सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही अगर उन्हें कोई स्वास्थ्य समस्या थी तो उसमें भी उन्हें सुधार मिलने वाला है। भाग्य के प्रबल साथ के कारण आप हर क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने में सफल रहेंगे। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए शनि चालीसा का नित्य पाठ करें। बात करते हैं Kark Rashi की। Kark Rashi के लिए शनि सातवें और आठवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में अनिश्चितताओं और आयु के अष्टम भाव पर शनि गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके कर्म भाव पर यानी कि दसम भाव पर और आपके द्वितीय भाव पर और पंचम भाव पर रहने वाली है। अगर आप दाम्पत्य जीवन में अभी तक किन्हीं परेशानियों से जूझ रहे थे, यानी कि आपसी विवाद चल रहा था, मनमुटाव चल रहा था, तो उन स्थितियों में इस समय अवधि में आपको सुधार मिलने वाला है। वहीं स्वास्थ्य समस्याओं से भी शनि की यह उदय अवस्था छुटकारा दिलाने वाली होगी। आपको अपने पैतृक संपत्ति से अचानक से कोई लाभ प्राप्त हो सकता है। हालांकि शनि Kark Rashi के लिए शुभ ग्रह नहीं माने गए हैं। ऐसे में शनि की उदय अवस्था आपके लिए कुछ परेशानियां भी पैदा कर सकती है, क्योंकि शनि की कंटक ढैया भी आप पर रहने वाली है। अगर आपकी कुंडली में शनि की स्थिति और उनकी दशा आपके लिए अनुकूल नहीं है तो आपको इस समय अवधि में थोड़ी सावधानी बरतनी आवश्यक होगी, क्योंकि शनि की यह उदय अवस्था आपके लिए परेशानियां खड़ी कर सकती है। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनिवार के दिन शिवलिंग पर जल में काले तिल मिलाकर जरूर अर्पित करें। बात करते हैं Singh Rashi की। Singh Rashi के लिए शनि छठे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। इस उदय अवस्था के दौरान जीवन साथी और पार्टनरशिप के सातवें भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके भाग्य के नवम भाव पर, आपके लग्न भाव पर और आपके चतुर्थ भाव पर रहने वाली है। अगर आप विवाह करने की सोच रहे थे तो अप्रैल माह के बाद आपके लिए विवाह के योग बनने जा रहे हैं। अगर आप पहले से शादीशुदा हैं और आपके वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार की समस्याएं चल रही हैं तो शनि की यह उदय अवस्था उन समस्याओं से आपको निजात दिलाने वाली होगी। आपके दाम्पत्य जीवन में आपसी संबंधों में सुधार देखने को मिलेगा। आपके शत्रु चाहकर भी आपका इस समय अवधि में कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। प्रतियोगिता परीक्षा के लिए यह समय बेहद उत्तम समय रहने वाला है। आपको हर क्षेत्र में अपने भाग्य का प्रबल साथ प्राप्त होगा। आपके अपने पिता के साथ अच्छे संबंध रहने वाले हैं। हालांकि इस समय अवधि में आपके आलस्य में शनि की यह उदय अवस्था वृद्धि लेकर आ सकती है। शनि की इस उदय अवस्था के दौरान पारिवारिक मामलों में आपको जरूर कुछ समस्याएं पैदा हो सकती है और आपके शत्रु भी इस समय अवधि में सक्रिय नजर आ रहे हैं। हालांकि वह आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनिवार के दिन काले चीजों का दान जरूर करें। बात करते हैं Kanya Rashi की। Kanya Rashi के लिए शनि पांचवें और छठे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में रोग ऋण रिपु के छठे भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके अष्टम भाव पर, आपके बारहवें भाव पर और आपके तृतीय भाव पर रहने वाली है। जिन भी जातकों का स्वास्थ्य खराब चल रहा था या कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मामला चल रहा था, कार्य क्षेत्र में छिपे हुए शत्रुओं से आपको संघर्ष करना पड़ रहा था, इन समस्याओं से आपको इस समय अवधि में छुटकारा मिलने वाला है। वहीं विद्यार्थी जातकों को अपने शिक्षा क्षेत्र में जो भी परेशानियां आ रही थी उससे भी आपको निजात इस समय अवधि में मिलेगी। वहीं अगर आप प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे थे तो उसके लिए यह समय उत्तम समय रहने वाला है। अगर आप उच्च अध्ययन के लिए विदेश जाने की योजना बना रहे हैं तो उसमें भी आपको शुभ परिणाम मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपके अपने चाचा और उनके परिवार के साथ अच्छे संबंध रहने वाले हैं। यह गोचर आपके पराक्रम में वृद्धि लेकर आने वाला है। हालांकि शनि के इस गोचर की अवस्था में आपके अनावश्यक खर्च भी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनि के बीज मंत्रों का नित्य 108 बार जाप करें। बात करते हैं Tula Rashi की। Tula Rashi के लिए शनि योग कारक ग्रह है। यह आपके लिए चौथे और पांचवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में शिक्षा, संतान और प्रेम जीवन के पंचम भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर, आपके एकादश भाव पर और आपके द्वितीय भाव पर रहने वाली है। शनि का कुंभ राशि में उदय अवस्था में होना आपके लिए बेहद शुभ परिणाम लेकर आने वाला है। यह उदय अवस्था आपके आर्थिक स्थिति में इजाफा लेकर आएगी। आप एक से अधिक स्रोतों से आय अर्जित करने में सफल रहेंगे। वहीं आप अपने परिवार के साथ बहुत अच्छा खुशनुमा पल बिता पाएंगे, जो आपको खुशी देने वाला होगा। अगर आप संतान प्राप्ति के बारे में सोच रहे थे तो उसके लिए भी यह समय बहुत शुभ रहने वाला है। विद्यार्थी जातकों को शनि की उदय अवस्था बेहद शुभ परिणाम लेकर आने वाली है। विद्यार्थी जातकों के एकाग्रता में वृद्धि देखने को मिलेगी। शनि की यह उदय अवस्था आपकी बहुत सारी इच्छाएं इस समय अवधि में पूरा करने वाली है। आपका दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहने वाला है। वहीं पैतृक संपत्ति से भी शनि की यह उदय अवस्था आपको लाभ दे सकती है। इस उदय अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए ओम सम शनिश्चराय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें।
बात करते हैं Vrishchik Rashi की। Vrishchik Rashi के लिए शनि तीसरे और चौथे भाव के स्वामी होते हैं। इस उदय अवस्था के दौरान शनि आपके माता और सुख के चतुर्थ भाव पर उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके छठे भाव पर, आपके दसम भाव पर और आपके लग्न भाव पर रहने वाली है। शनि की इस उदय अवस्था के दौरान आप जितनी अधिक मेहनत करेंगे उतना अधिक फल आपको प्राप्त होने वाला है। अगर आप कोई संपत्ति खरीदने की सोच रहे थे तो उसके लिए यह समय बहुत अनुकूल नजर आ रहा है। आप इस समय अवधि में संपत्ति खरीदने के विचार में आगे कदम जरूर बढ़ाएं। आपके अपने भाई बहनों के साथ अगर कोई संपत्ति विवाद चल रहा था या परिवार की किसी भी सदस्य के साथ, तो उस समस्या का भी इस समय अवधि में हल निकलने वाला है और फैसला आपके पक्ष में आने वाला है। यह गोचर आपके मान सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। हालांकि शनि की ढैया के कारण आप अगर कार्य क्षेत्र में लापरवाही करेंगे तो आपको जरूर इसके नकारात्मक प्रभाव भी देखने को मिलेंगे। वहीं लग्न भाव पर शनि की दृष्टि के कारण यह गोचर आपको आलसी बनाएगा, जिसके कारण आप अपने कार्य से दूर भाग सकते हैं। इसलिए आपको अपने जीवन में आलस्य को नहीं आने देना है, अन्यथा आपको नकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनि के बीज मंत्र का नित्य 108 बार जाप करें। बात करते हैं Dhanu Rashi की। Dhanu Rashi के लिए शनि दूसरे और तीसरे भाव के स्वामी होते हैं। इस उदय अवस्था के दौरान शनि आपके छोटे भाई बहन, संचार और पराक्रम के तृतीय भाव पर विराजमान रहने वाले हैं। शनि यहाँ पर विराजमान होकर आपके पंचम भाव पर, आपके नवम भाव पर और आपके बारहवें भाव पर दृष्टि रखने वाले हैं। शनि की यह उदय अवस्था आपके लिए बेहतर साबित होने वाली है। आप समाज में लोगों के साथ अच्छे तरह से बातचीत करने में सक्षम रहेंगे, जिसके कारण लोग आपकी बातें सुनना पसंद करेंगे। यह उदय अवस्था आपके पराक्रम में वृद्धि लेकर आएगी और आपको अपने हर कार्य में भाग्य का भी साथ प्राप्त होने वाला है। यह उदय अवस्था आपको आर्थिक तंगी से भी बाहर निकालेगी। हालांकि अनावश्यक खर्चों में इस समय अवधि में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी, इसलिए अनावश्यक खर्चों पर लगाम जरूर लगाएं, जिससे आप अपने धन बचत में सफल रहेंगे। आपके अपने छोटे भाई बहनों के साथ अच्छे संबंध रहने वाले हैं। अगर आप विदेश से जुड़ा हुआ कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उसमें भी आपको इस समय अवधि में शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। यह उदय अवस्था आपके यात्राओं के योग भी बनाने जा रही है और आपके अपने पिता के साथ अच्छे संबंध दिखाई दे रहे हैं। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनिवार के दिन काली चीजों का दान जरूर करें। बात करते हैं Makar Rashi की। Makar Rashi के लिए शनि लग्न भाव और दूसरे भाव के स्वामी होते हैं।
इस उदय अवस्था के दौरान वाणी, संचित धन और कुटुंब के द्वितीय भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके चतुर्थ भाव पर, आपके अष्टम भाव पर और आपके आय भाव पर रहने वाली है। यानी कि शनि इस समय अवधि में आपके धन भाव पर बैठकर आपके आय भाव को भी देखेंगे। यह उदय अवस्था आपके स्वास्थ्य जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आने वाली है। अगर पूर्व से आप किसी बीमारियों से पीड़ित थे तो उससे आपको इस समय अवधि में छुटकारा मिलने वाला है। यह उदय अवस्था आपको पैतृक संपत्ति से लाभ दिला सकती है। आप इस समय अवधि में स्पष्ट बोलेंगे। अगर आपका अपने परिवार के सदस्यों के साथ कोई विवाद चल रहा था तो उस विवाद से भी इस समय अवधि में आपको मुक्ति मिलने वाली है। यह गोचर आपके संचित धन में वृद्धि लेकर आएगा और आपको आर्थिक तंगी से छुटकारा देगा। पेशेवर रूप से यह समय आपके लिए बहुत बेहतर रहने वाला है। आपके प्रमोशन के इस समय अवधि में प्रबल योग बनते दिखाई दे रहे हैं। आपको कोई उच्च पद प्राप्त हो सकता है। हालांकि आपको स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करनी होगी। इस समय अवधि में आप शराब या मांसाहार से परहेज रखें। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए ओम सम शनिश्चराय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए शनि लग्न और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस उदय अवस्था के दौरान शनि आपके आत्मा और शरीर के लग्न भाव पर उदय अवस्था में होंगे। यहाँ पर बैठे हुए शनि की दृष्टि आपके तृतीय भाव पर, आपके सप्तम भाव पर और आपके दसम भाव पर रहने वाली है। शनि की इस उदय अवस्था के दौरान आपको अपने शरीर और अपने व्यक्तित्व पर बहुत अधिक ध्यान देना होगा। आप इस समय अवधि के दौरान आलस्य बिल्कुल भी ना करें, वह आपको नकारात्मक परिणाम दे सकता है। आप अपने मन और शरीर को ऊर्जावान बनाकर रखें, जो आपको बेहद शुभ परिणाम देगा। अगर आप अपने निजी जीवन और पेशेवर जीवन में अपने अहंकार के कारण जिन समस्याओं का सामना कर रहे थे, उन समस्याओं का इस समय अवधि में अंत होने वाला है। शनि का आपके लग्न भाव पर उदय अवस्था में होना आपको अनेक पहलुओं पर शुभ परिणाम देने वाला होगा। बस आपको अपने हर एक कार्य को मेहनत और लगन के साथ करना है, उसमें आपको निश्चित सफलता मिलेगी। यह उदय अवस्था आपके मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आएगा। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति अच्छी होगी। आपकी आर्थिक स्थिति में भी इस समय अवधि के दौरान सुधार मिलने वाला है। वहीं आपके पराक्रम में यह उदय अवस्था वृद्धि लेकर आएगी। लेकिन आपको मैं पूर्व में बता चुका हूं कि आपको अपने व्यक्तित्व और शरीर पर विशेष रूप से ध्यान देना होगा, यानी कि आलस्य को अपने अंदर प्रवेश नहीं करने देना है। इस उदय अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जरूर जलाएं। बात करते हैं अंतिम राशि Meen Rashi की। Meen Rashi के लिए शनि ग्यारहवें और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस उदय अवस्था के दौरान व्यय, हानि और विदेश के बारहवें भाव पर शनि उदय अवस्था में होंगे। शनि का कुंभ राशि में आपके बारहवें भाव पर उदय अवस्था में होना आपको अनुकूल परिणाम देने वाला होगा। हालांकि यह उदय अवस्था आपके खर्चों में भी वृद्धि लेकर आने वाली है, लेकिन आय के लिहाज से शनि की यह उदय अवस्था बेहद शुभ रहने वाली है, जिसके कारण आप उन खर्चों को वहन करने में भी सक्षम रहेंगे। लेकिन फिर भी आपको एक बजट के साथ इस समय अवधि में चलने की आवश्यकता होगी, जिससे आप अपने अर्जित किए हुए धन को संचित करने में सफल रहे। यह उदय अवस्था आपके विदेश यात्रा के योग बनाने जा रही है, या आप विदेश से संबंधित कोई कार्य करते हैं तो उसमें भी इस समय अवधि में आपको सफलता मिलेगी और वह क्षेत्र आपको लाभ देगा। वहीं यह उदय अवस्था आपकी तीर्थ यात्रा की योजना बना सकती है, जो आपके लिए अनुकूल रहने वाली है। हालांकि आपको इस समय अवधि में स्वास्थ्य के प्रति जरूर सचेत रहना होगा। शनि यहाँ पर विराजमान होकर आपके द्वितीय भाव, आपके छठे भाव और आपके नवम भाव पर दृष्टि रखने वाले हैं, जिसके कारण आपको अपने भाग्य का भी साथ मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत जरूर करनी पड़ेगी। वहीं प्रतियोगिता परीक्षा के लिए यह समय अच्छा दिखाई दे रहा है। यह उदय अवस्था आपको पैतृक संपत्ति से भी कोई लाभ दे सकती है। इस उदय अवस्था को शुभ करने के लिए शनिवार के दिन एक पात्र में तेल लेकर उसमें अपनी छाया देखकर उसे दान जरूर करें। तो यह थी शनि की उदय अवस्था, जिससे हमारी बारह राशियों पर इस प्रकार के प्रभाव देखने को मिलेंगे। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।